Hello, good evening students, how are you? Hope all of you are doing well. जरा एक बार बता दीजिए आवाज़ वगैरह क्लियर आ रही है कि नहीं, ठीक है, ताकि आज का सेशन जल्दी से स्टार्ट किया जाए, क्योंकि आज हमें करने हैं 60 सवाल 60 मिनट में, है ना। तो मतलब आज आप लोगों के पास बहुत ही कम टाइम है आंसर करने का, है अल्लाह, यही टेस्ट है आपका। तो सबसे पहले स्वागत है आप सभी का exampur Teaching School पे, जहां पे आपकी आगामी परीक्षा टेट जैसे एग्जाम की करवाई जा रही है एनवायरमेंटल साइंस की तैयारी। तो एक बार जरा जल्दी से सारे लोग जुड़ जाइए, सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और thank you आप सभी लोगों का exampur पर भरोसा बनाए रखने के लिए। आज exampur मेन चैनल ने आपका 9 मिलियन, ठीक है, सब्सक्राइबर्स पूरे करें, आप लोगों का प्यार है ये। इसी खुशी में exampur, ठीक है, की तरफ से और exampur की सारी टीम की तरफ से 27 सितंबर तक, ठीक है, आपका शाम 6 बजे तक आपको दिया जा रहा है फ्लैट 75% का डिस्काउंट किसी भी टीचिंग कोर्सेज पे जो रनिंग में है, ठीक है। तो एक बार जरा जल्दी से बता दीजिए आवाज़ वगैरह क्लियर आ रही है कि नहीं, क्लियर है सर जी? क्लास स्टार्ट कीजिए, कर तो दी भाई। तो एक बार जल्दी से बताओ आवाज़ वगैरह क्लियर है कि नहीं। Good evening sir, good evening, good evening, good evening. 9 million हुए पूरे, अरे हमारे नहीं, मतलब exampur मेन चैनल। सर उड़ती उड़ती खबर आ रही है, टेस्ट है सर, नमस्ते। हाँ जी बेटा, टेस्ट तो है सर। कभी मेरा नाम ले लिया करो, उबैदर रहमान। लो बेटा, हो जाओ खुश। तो तैयार हो टेस्ट के लिए? याद रखना, ठीक है, 60 मिनट में हमें करने हैं 60 सवाल, और अब हमारे पास केवल 53 मिनट रह गए हैं। चलिए, तो फुर्ती में आंसर देना है, ठीक है, टाइम नहीं लेना है। ऐसा सपोज करो कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हो और क्या रहेगा आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, वह पौधा जो, ठीक है, कीड़े खाता है, वह पौधा जो कीड़े खाता है, कौन सा कीड़े खाता है? कीट खाता है, खिलाता नहीं है, खाता है। ड्रोसेरा, सूरजमुखी, अमरबेल या आम, ठीक है, बताइए बताइए जल्दी बताइए जल्दी बताइए। वह पौधा जो कीड़े खाता है, कीड़े खाने वाला पौधा, ठीक है, ड्रोसेरा, सूरजमुखी, अमरबेल या आम। Good evening, good evening, good evening. चलिए, very good. Answer to this question will be Drosera, ठीक है, ड्रोसेरा। इसके अलावा आपका वीनस फ्लाई ट्रैप, इसके अलावा आपका कॉपी में उतारते चले जाइएगा, पिचर प्लांट, घटपर्णी, ठीक है, जिसे आप नेपेंथिस नहीं पेंथी के नाम से भी जानते हो, ब्लैडरवर्ट, ठीक है, जिसको हम यूट्रिकुलेरिया के नाम से जानते हैं, ठीक है, और ये एकमात्र आपका पानी में मिलने वाला जलीय कीटभक्षी पौधा है, बाकी सारे आपके स्थलीय है। सूरजमुखी आपका स्वपोषी है, अमरबेल आपका परजीवी है, ये दूसरों से खाती है, चुरा के खाती है, चोटी, ठीक है, और आम आपका स्वपोषी है, अपना खुद का बना के खाता है। तो answer to this question will be A. Question number two, ठीक है, कौन परजीवी संबंध दर्शाता है? Plus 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 zero minus zero और प्लस माइनस। कौन परजीवी संबंध को दर्शाता है? Plus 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 zero plus minus zero या प्लस माइनस। ये कैसा टेस्ट है सर? यही टेस्ट है बेटा, बोला गया ऑप्शन रखो तो रख दिए, हम क्या करें, हमसे ऊपर भी कुछ लोग हैं। ठीक है, कौन परजीवी संबंध दर्शाता है? Plus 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 zero minus zero plus minus. ठीक है, सेकंड का ये प्लस प्लस, क्या बात है। ठीक है, तो परजीवी संबंध आपका कौन सा दर्शा रहा है? Very good, answer to this question will be plus और माइनस। ठीक है, प्लस और माइनस ये आपका परजीवी संबंध को भी दर्शाता है, पैरासिटिक न्यूट्रिशन को भी दर्शाता है, और आपका परभक्षी संबंध को भी दर्शाता है, प्रीडेटरशिप को भी दर्शाता है। ठीक है, दोनों को दर्शाता है। प्लस प्लस आपका, ठीक है, सिम्बायोसिस होगा, सहजीविता होगा, या फिर आप इसी को परस्परता भी बोल सकते हो। ठीक है, प्लस जीरो आपका कमेंसलिज्म होगा, कमेंसल, ठीक है, दैट इज सहभोजता होगा। माइनस जीरो आपका अमेंसल होगा, असहभोजता होगा, असहभोजिता। तो answer to this question will be D. ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, एक पौधा जिसमें पोषण के स्वपोषी और विषमपोषी दोनों प्रकार है, मतलब ऑटोट्रॉफिक भी है और हेटेरोट्रॉफिक भी है, कौन सा पौधा है? सुंदरी का वृक्ष, सुंदरी का प्लांट आपका मैंग्रोव का पौधा, दैट इज मैंग्रोव, राइजोबियम, ठीक है, अमरबेल या मटका संयंत्र जिसे आप घटपर्णी का पौधा भी बोलते हो। बताए, स्वपोषी भी है और परपोषी भी है, जल्दी बताए। नमस्ते सर, कैसे हैं आप? एकदम चकाचक। थर्ड का बी, थर्ड का बी, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। चलो, answer to this question will be सुंदरी का पौधा ये आपका स्वपोषी है, ऑटोट्रॉफिक है, ठीक है। राइजोबियम कोई पौधा नहीं है तो ये तो वैसे ही गलत हो जाएगा। अमरबेल आपका परजीवी है, ठीक है, तो ये आपका कैसा हो गया, विषमपोषी हो गया, ठीक है। घटपर्णी का पौधा ये प्रकाश संश्लेषण भी करता है और कीड़ों से भी खाना भी लेता है, तो ये स्वपोषी भी है और विषमपोषी भी है, या फिर आप इसे परपोषी भी बोल सकते हो।
ठीक है, और विषमपोषी में एक ऐसा है कीट भक्षी पौधा है, तो D will be the right answer. B लगाने वाले नाचो, ठीक है, तो क्योंकि बी वाला तो आपका क्या है, बैक्टीरिया है, ठीक है, आपका पौधा नहीं है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज राइजोबियम, इसका एक अच्छा उदाहरण है, कीटभक्षी का, सहभोजवाद का, परजीवी का, इनमें से कोई नहीं। तो राइजोबियम इसका एक अच्छा उदाहरण है। किसका अच्छा उदाहरण है भाई? जल्दी जल्दी, फुर्ती में फुर्ती में फुर्ती में, टेस्ट है बेटा। मटका पौधा, मटका संयंत्र, मटके जैसा दिखता है ना, अटको मटको। सर जी एक होगा, हमारा गलत होगा, नाचो इसी बात पे। चलिए, तो आपका राइजोबियम किसका उदाहरण है? ठीक है, answer to this question will be D, इनमें से किसी भी चीज का उदाहरण नहीं है, क्योंकि राइजोबियम आपका सहजीविता का उदाहरण है, जिसमें ये आपका, ठीक है, प्लस और प्लस रिलेशनशिप देगा, ठीक है, खुद आपका क्या लेगा, ठीक है, ग्लूकोज वगैरह ले लेगा पौधों से, ठीक है, खाना ले लेगा पौधे से, और पौधे को आपका क्या दे देगा, नाइट्रोजन दे देगा। कौन से पौधों में? लेग्यूम्स में, दलहन में, ठीक है। तो answer to this question will be D, D will be the right answer, ठीक है। जो लगा रहा है बी, नाचो, गलत हो गया, ओ माय डॉग्स, ठीक है, आज तो तुम्हारा गलत हो गया, D. Next thing is pernicious anaemia किसकी कमी से होता है? बायोटीन, प्रोटीन, साइनोकोबालामिन या लोहे की कमी से? हिंदी वाला क्वेश्चन नहीं दिख रहा, क्यों नहीं दिख रहा? क्योंकि आपका वहां पे लोगो आ रहा है। एक मिनट भाई, लोगो साइड कर ले। परनीशियस अनीमिया किसकी कमी से होता है? जल्दी बता, जल्दी। वेरी गुड वेरी गुड। तो परनीशियस अनीमिया, ठीक है, परनीशियस तीन तरह के अनीमिया ज्यादा फेमस है, pernicious anaemia, folate deficiency anaemia और माइक्रोसाइटिक अनीमिया, ठीक है। परनीशियस अनीमिया को मेगालोब्लास्टिक अनीमिया भी बोलते, ठीक है। ये बी ट्वेल्व की कमी से होता है, ये बी नाइन की कमी से होता है, ये बी सिक्स की कमी से होता है। तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, तीन चौके बारह, ठीक है, छह नौ बारह से होता है क्या अनीमिया, बट अलग अलग अनीमिया के अलग अलग नाम है, ठीक है। तो पेर्निशियस अनीमिया या मेगालोब्लास्टिक अनीमिया बी ट्वेल्व की वजह से होता है, ठीक है, फोलेट डेफिशिएंसी अनीमिया बी नाइन की वजह से होता है, माइक्रोसाइटिक बी सिक्स की वजह से होता है। बी ट्वेल्व का नाम है साइनोकोबालामिन, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा क्या, C, C will be the right answer. तीन के अलावा भी होते हैं, हाँ होते हैं, thalassaemia, aplastic anaemia, sickle cell anaemia, वो सारे जेनेटिक अनीमिया है, ठीक है, तो वो तो जेनेटिक रोग है। ये आपके डाइटरी अनीमिया है, डाइट की कमी से, मतलब पोषण की कमी से होते हैं, न्यूट्रिशन की कमी से होते हैं।
ठीक है, तो C will be the right answer. Next thing is cellulose एक प्रकार का वसा है, कार्बन डाइऑक्साइड है, प्रोटीन है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सर संस्कृत की क्लास चलेगी ऐप पे? हाँ बेटा, वो बेटा आयरन की कमी से होने वाला अनीमिया वो है बीच वाला, फोलेट डेफिशिएंसी अनीमिया, क्योंकि folic acid vitamin B nine ही आयरन का अवशोषण करता है। बताइए। ठीक है, तो सेलुलोज एक प्रकार का है, सी सी सी, क्या बात है, सेलुलोज। देखो किसी के नाम में ओज आ रहा हो, ग्लूकोज, सुक्रोज, मैनोज, एराबिनोज, सेलुलोज, ठीक है, जाइलोज, जेंथोज, फ्यूकोज, गैलेक्टोज एक्सेट्रा। किसी के नाम के एंड में अगर ओज आ रहा है वो चीज आपकी क्या हो जाती है, कार्ब हो जाती है, शुगर हो जाती है। तो शुगर आपकी ऑप्शन में है ही नहीं, तो आंसर हो जाएगा क्या, डी। बट इसका मतलब ये नहीं है हर किसी के नाम के एंड में ओज आ रहा है वो शुगर हो जाएगी, वरना कल को तुम क्वेश्चन करो सर हमारी नाक, हमारा गुलाब, हमारा पोज फोटो देवे के लिए और सुभाष चंद्र बोस, इनके नाम में भी ओज आ रहा है, ये भी कार्बोहाइड्रेट है क्या? नहीं, these are not carbohydrate. थोड़ा वर्ड आपका कैसा होना चाहिए, साइंटिफिक होना चाहिए, वैज्ञानिक होना चाहिए। नाम में ओज आ रहा हो वो आपका कार्बोहाइड्रेट ऑटोमेटिकली आप उसे घोषित कर दोगे, D will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज आपका अमीबा में पोषण का तरीका कैसा होता है, सेप्रोट्रॉफिक, ठीक है, स्वपोषी, होलोजोइक या सहजीवी। सर इतने नाम आपको कैसे याद रह जाते पता नहीं, बचपन में चोट लगी थी, ऊपर छत से गिर गए थे तीन मंजिला से। ठीक है, तो अमीबा में पोषण कैसा होता है, तो अमीबा क्या करते हैं, ठीक है, ये एक फॉल्स माउथ का फॉर्मेशन करता है, मतलब एक झूठा मुंह का निर्माण करते हैं। और अगर कोई मुंह से खा रहा है तो मुंह से खाने वाले न्यूट्रिशन को हम बोलते हैं क्या, होलोजोइक न्यूट्रिशन। चाहे अमीबा हो, चाहे पैरामीशियम हो, चाहे युगलिना हो, ये सारों का न्यूट्रिशन विषमपोषी होता है, ये दूसरों जीव पर निर्भर होते हैं, बट किस टाइप से ये मुंह बना के आपका क्या करते हैं, ठीक है, खाने को निगल लेते हैं। तो C will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज विश्व में बाघ की कितनी उप प्रजातियां हैं? कल ही किया है, गलत मत करना। विश्व में बाघ की कितनी उप प्रजातियां हैं? तीन सात नौ बारह, तीन सात नौ बारह।
तीन सात नौ बारह। सर जी आप इतने इंटेलिजेंट कैसे हो? हमारे का, हमारे सर जो है, ठीक है, हमारे जो सर हुआ करते थे वो जूता चप्पल, ठीक है, और डंडा बैत, इन सबसे मारा करते थे, इस कारण का पढ़ना पड़ता था। तुम्हारी किस्मत अच्छी है ना, ऑनलाइन हो, ऊपर से हाथ नहीं उठा सकते आप बच्चों पे। हम तो लात जूता, ठीक है, बाल पकड़ के झुला दिए गए, ठीक है, डंडा बैत, उंगली में पेन फंसा के ऐसे दबा दिए गए, सब तरीके से कुटाई हुई है। तुम्हारी भी हुई होती, तुम भी इंटेलिजेंट बन जाते। तो वेरी गुड। विश्व में अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ठीक है, बाघों की नौ प्रजातियां पाई जाती है, जिसमें साइबेरियन बाघ आपके सबसे बड़े बाघ है, सबसे बड़े, और सुमात्रा के बाघ आपके सबसे छोटे बाघ है, ठीक है। तो C will be the right answer, C इसका सही जवाब है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से किसे पशु स्टार्च के रूप में जाना जाता है? ठीक है, तो जैसे आपका पौधों में प्रकाश संश्लेषण के बाद स्टार्च बन जाती है, वैसे ही जब हम खाना खाते हैं तो वो खाना स्टार्च डाइजेस्ट होके ग्लूकोज में तब्दील हो जाता है। अब जितना बॉडी को ग्लूकोज चाहिए था उतना ग्लूकोज बॉडी ने ले लिया, जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज बच गया बॉडी उसे क्या कर देगी, एक एनिमल स्टार्च में बदल देगी। इस एनिमल स्टार्च को हम क्या बोलेंगे? तो वेरी गुड, तो इस एनिमल स्टार्च को हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोजन बोलते हैं। और ये ग्लाइकोजन हमारी बॉडी में लिवर, यकृत और मांसपेशी में इकट्ठा होता है, मांसपेशी में इकट्ठा होता है। अब तुम्हारी किस्मत अच्छी अच्छी है ना कि तुम लोगों को होमवर्क भी दे दो, तुम होमवर्क नहीं करते, ठीक है, है ना। अगर हम ऑफलाइन पढ़ा रहे होते तुम्हें और हमारे मतलब तुम्हारे मम्मी पापा जी कह देते हैं मास्टर साहब सिलेक्शन करिए चाहिए हमें, तो बाकी आपका ही बच्चा आप अपना ही समझो। तो मम्मी कसम खा रहा हूं ना, जितने लोग गलत करते हैं ना और हंसने लगते हैं, हे सर याद नहीं था, ऐसे कान पकड़ते लड़कों के, कौन रामलाल आए नहीं पढ़ के हैं, और चुटिया पकड़ के लड़कियों की, कौन लाली, लिपस्टिक लगाने का टाइम है, पढ़ने का टाइम ना है, झुलाए देते। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है that is C. Next thing is, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए आवश्यक है? ठीक है, that is sodium, sulphur, bromine, potassium.
सर आज के जमाने में तो अपनी बीवी को भूल जाते हैं किसी दूसरे के साथ पकड़े जाने पर, हैं जी का था भैया। तो बताइए कौन सा आपका तत्व आपकी हृदय की बीट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कौन सा पोषक तत्व आपका हृदय की बीट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल? सारे पुराने क्वेश्चन है, कोई नया क्वेश्चन नहीं है। टेस्ट इसलिए रखा था कि जितना तुमको पढ़ाया हुआ है अभी तक वो एक बार देख लो, बट नहीं, नालायक है हम लोग। पोटेशियम, ठीक है, लास्ट टाइम भी बताया था, अगर आपकी बॉडी के अंदर पोटेशियम लेवल्स कम है तो आपकी हार्ट बीट जो ऐसे जा रही है, ऐसे ऐसे फ्लक्चुएशन मारने लगती है, ठीक है, और बिल्कुल गिर जाए तो <laughs> टू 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 एक फोटो छप जाती है ऐसे, ठीक है, ऐसे फोटो छप जाती है, ऐसे हार लगा देते, ठीक है। तो potassium is responsible for the, ठीक है, पोटेशियम आपका चाहिए होता है किसके लिए? सोडियम की डेफिशिएंसी से क्या होता है, वाटर बैलेंस बिगड़ जाएगा बॉडी का, ठीक है। तो answer to this question will be D. Next thing is, मुंह में कितने प्रकार के अर्घचवर्णक दांत होते हैं? अर्घचवर्णक, मुंह में कितने प्रकार के अर्घचवर्णक दांत होते हैं? पता नहीं ये फोटो कब छपेगा। लास्ट टाइम के बताया था, गलत कर दिया था आपने। के, हाँ तो पोटेशियम ही के होता है, सोडियम एन ए होता है, कुछ भी यही भूल गए तुम लोग। तो मुंह में कितने प्रकार के अर्घचवर्णक दांत होते हैं? तो अर्घचवर्णक दांत, ठीक है, देखो एक तो होते हैं इंसाइजर, काटने वाले, ये लड़कियों का हथियार है, ऊपर में चार नीचे में चार, ये हो गया आठ, ठीक है। एक है पहने वाले, ठीक है, जिससे तुम क्या करते हो, पुड़िया उड़िया फाड़ते, मुंह में रजनीगंधा कदमों में दुनिया, ठीक है। तो ये है कैनाइन रुदनक, ये पहने वाले दांत है, ठीक है, ये ऊपर में दो नीचे में दो, ठीक है। फिर इनके बगल से एक मोटा दाढ़ होता है, ठीक है, अग्र दाढ़ बोलते हैं इसे या अर्घचवर्णक बोलते हैं। ये इधर दो, इधर दो, इधर दो, इधर दो, टोटल हो गए आपके कितने, आठ। फिर होते हैं मोलर, ठीक है, मोलर आपका इनिशियली में आठ आते हैं, बाद में आपकी अक्ल दाढ़ आ जाती है, टोटल हो जाते हैं बारह, बारह आठ बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस आठ बत्तीस, टोटल हमारे यही दांत होते हैं। तो answer to this question will be D, D will be the right answer. छह, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, खमीर मशरूम ब्रेड मोल में पोषण के तरीके किस तरह से प्राप्त किया जाता है, मतलब आपका फंगस में जो फंगस होती है वो किस तरह से पोषण प्राप्त करती है, स्वपोषी होती है, कीड़े खाने वाली होती है, मृतोपजीवी होती है या परजीवी होती है।
Hello sir, hello hello, ठीक है। तो फंगस मोस्टली आपकी जो कवक होती है, जो फफूंद होती है, वो आपके मरी हुई चीजों पे उगती है। तो ये कैसा पोषण लेती है? मृतोपजीवी लेती है, ये सड़ी गली चीजों से अपना पोषण को प्राप्त करती है। तो C will be the right answer. Next thing is, बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में अस्थि मृदुता किसकी वजह से होता? सॉरी नॉट अगेन अस्थि मृदुता, ऑस्टियोमलेशिया। ऑस्टियोमलेशिया, अस्थि मृदुता क्या होता है? ऑस्टियोपोरोसिस होता है, ठीक है। तो बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया किसकी कमी से होता है? कैल्शियम, विटामिन डी, आयोडीन, लोहा। सोडियम की डेफिशिएंसी से ही लंग्स में वाटर आ जाता है क्या? नहीं, लंग्स में वाटर आने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, सोडियम की डेफिशिएंसी नहीं, ठीक है। एक्सीडेंट हो जाए तो भी पानी आ जाता है, पानी में डूब लो तो पानी आ जाता है, ठीक है, और इन्फेक्शन की वजह से तो पानी आ जाता है। यूपी टेट का कोर्स कंप्लीट हो गया है क्या? हाँ बेटा हो गया। चलिए, तो आपका ऑस्टियोमलेशिया जब भी लिखा हो, ऑस्टियोमलेशिया जब भी लिखा हो तो आपको एक ही चीज चुननी है, विटामिन डी। ऑस्टियोपोरोसिस जहां लिखा हो, अस्थि मृदुता जहां लिखा हो, अस्थि में पड़ गए छेद तो ये हो गए अस्थि मृदुता, ठीक है। तो जैसे चलते चलते गिरे वहीं से कटाक बोल गई, मुंह से चटाक निकल गई, ठीक है। तो ये कैल्शियम की वजह से होता है, तो कैल्शियम लेने के लिए दूध पिया करो। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, शरीर के संरचनात्मक घटकों के निर्माण और रख रखाव के लिए निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है? मतलब जो सनी देओल डायलॉग मारता है, ढाई किलो का हाथ का क्या, ओए ओए ये ढाई किलो का हाथ है, जब आदमी पे पड़ता है पड़ता है, उठता नहीं है, उठ जाता है। तो वो ढाई किलो का हाथ बनाने के लिए क्या चाहिए? कार्बोहाइड्रेट चाहिए, प्रोटीन चाहिए, वसा चाहिए, फाइबर चाहिए। सर CTET के फॉर्म कब से फिल हो रहे हैं? बेटा अपने आप ही पता लग जाएगा, टेंशन मत लो। सर आज तो आप गोरे लग रहे हो, हाँ एशियन पेंट पोत के आया हूं मुंह पे, आप पढ़ लो। चलो, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है that is body building element, आपका शरीर बनाने वाला जो तत्व है वो है आपका प्रोटीन, ठीक है। ये आपकी रिपेयर और बिल्ड में काम करता है, ठीक है। आपकी मसल की रिपेयरिंग और आपकी मसल की बिल्ड इसी की वजह से है। जो जिम में बन रहा है डोला और बहुत सारी लड़की बनाने जा रही है डॉली, वो इसी की वजह से, that is because of the protein. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा आपके आधार में अतिरिक्त अधिकतम रोग है? रोग है मतलब रुक्षांश, रुक्षांश मतलब रेशा युक्त भोजन, रेशा युक्त भोजन प्रदान करेगा, ठीक है। अंडा, टमाटर, गोभी, गेहूं, गोभी मतलब पत्ता गोभी।
प्रोटीन्स गुस्सा करके बताते हुए हम। सर आप बिहार से हो क्या? नहीं। सर बताओ संस्कृत की क्लास कब से चलेगी ऐप पे? जल्द ही ढूंढ रहे बेटा, ढूंढ रहे मास्टर, चलेगा तुम्हारे मास्टर छोड़ के तो हम क्या करें। चलिए तो वेरी गुड। CTET के फॉर्म कब से अप्लाई हो गए बताया ना बेटा, अपने आप ही तुम्हें पता लग जाएगा। उस दिन यूट्यूब पे सब हल्ला कर रहे होंगे, देखिए आ गया है CTET का फॉर्म, <laughs> हमने तो कहा ही था इस दिन आएगा। तो काहे टेंशन ले रहे हो तुम, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, जब आएगा तब आएगा। सर बॉडी में लैक्टिक एसिड कम हो जाए तो? अरे लैक्टिक एसिड ऐसे थोड़ी कम हो जाएगा, ग्लीसम कोमी जो भी हो, लैक्टिक एसिड तो तब बनता है जब तुम्हारी बेसिकली क्या होती है, मसल को एक्सेसिव वर्क दिया जाए, तो वो तो कम होना पड़ेगा, तब तो जाके तुम्हारा वो सोर मिटेगा, दर्द मिटेगा, तो ग्लाइकोजन में चेंज हो जाता है। चलिए very good, answer to this question will be पत्ता गोभी। और जितने भी बड़े बड़े फाइव स्टार होटल है और जितने भी बड़ी बड़ी फॉरेन डिशेज है उनमें आपका गार्निशिंग के लिए ऊपर जो चूज किया जाता है वो आपका पत्ता गोभी चूज किया जाता है। और हम भारतीयों के हिसाब से इस पत्ता गोभी में ऐसा कीड़ा होता है, ऐसा कीड़ा होता है ना, दिमाग में चढ़ जाता है, बच्चे दे देता वहीं पे, सर दर्द करने लगता उसकी वजह से। और ऐसे अगर बाल खींच लो तो यहाँ से काल पड़ती चली आती है, कीड़े बाहर निकलते हैं, ऐसे बुरी मौत मरा वो तो बहुत बढ़िया। पता है ये कौन लाया था? ब्रिटिशर्स लाए थे। और ब्रिटिशर्स कैलोरी के हिसाब से खाना खाते, चार रोटी पेट भर जाए उस हिसाब से खाना नहीं खाते, तो उनको तुमसे ज्यादा पता है कैसे खाना खाना है। तो C will be the right answer. Next thing is अगला क्वेश्चन, ठीक है, विटामिन जो विशेष रूप से पशु मूल का है। तेजू आई लव यू, वाह बहुत बढ़िया रोहन राजपूत, क्या बात है, बहुत बढ़िया, गजब। पापा तो खुश हो गए होंगे आज तो मेडल लाएंगे तुम्हारे लिए कि वाह आज तो तुम यूट्यूब पे लव यू बोल के आए हो। डाल सकते बेटा सोनू भाई, बिल्कुल डाल सकते हैं, एनसीटीई के नए नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग डाल सकते। चलो तो कौन सा विटामिन पशु मूल का है जो आपके पशु बनाते हैं? मैंने तुम लोगों से पहले भी कहा था, टेस्ट ले रहा हूं, पुराने क्वेश्चन कराऊंगा, रिवीजन कर लिया करो या फिर किताब में लिख लिया करो, बट नहीं चुल है हमारे अंदर। विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है, is only made by in the intestine of animals, ठीक है, तो आंतों में बनता है आपकी, तो A will be the right answer. लगाओ डी, लगाओ लगाओ लगाओ, खूब खुशी से लगाओ। नेक्स्ट थिंग इज राष्ट्रीय पोषण संस्था, National Institute of Nutrition is located at New Delhi, Bengaluru, Ahmedabad, Hyderabad.
सर आपकी क्लास का टाइम बता दो, मंडे टू सैटरडे रात में नौ बजे। बट आज जल्दी जल्दी कर रहे हैं, अदरवाइज मैं हर क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए करता हूं, क्योंकि क्वेश्चन से क्वेश्चन बनाने का तरीका है मेरा, ठीक है। एक क्वेश्चन से चार पांच क्वेश्चन बना लो, ठीक है। आज पुराना कर रहे हैं इसलिए जल्दी जल्दी पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज 60 मिनट 60 सवाल करने, ठीक है। Very good. Answer to this question will be, ठीक है, इज लोकेटेड इन, ठीक है, हैदराबाद, ठीक है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ अहमदाबाद। बहुत बढ़िया सर, जल्दी करवाओ, जल्दी ही तो करवा रहे, ठीक है। हैदराबाद में आपका लोकेटेड है national institute of nutrition. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठंडे खून वाला है? देखिए आपको पता है कि सरीसृप, रेप्टाइल्स, ठीक है, आपका क्या बोलते हैं, मछली, और आपके बेसिकली क्या बोलते हैं, उभयचर, जो पानी पे भी रहे जमीन पे भी रहे, ठीक है, ये आपके ठंडे खून वाले होते हैं। इन तीनों में से कोई ढूंढ लो। सरीसृप में मगरमच्छ है, A will be the right answer. नेवला आपका स्तनपाई है, ये नहीं होगा, गर्म खून होगा। स्तनपाई है, गर्म खून है, स्तनपाई है, गर्म खून है, ठीक है, तो ए इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पेड़ के तने में छेद बनाकर अपना घोंसला बनाता है? ठीक है, गौरैया, कौआ, कॉपर स्मिथ, जिसे आप बारबेट भी बुलाते हो और हिंदी में इसे बसंत गौरी भी बोलते हैं, ठीक है, कबूतर। सर आप लखनऊ से है क्या? नहीं बेटा, मंगल ग्रह से है। अब पढ़ लो, जे नहीं आएगा कि वो जो मास्टर था उलझे बालों वाला वो कौन से जगह से था, जे पूछा जाएगा। तो नाइनटीन्थ का आंसर है, ठीक है, वेरी गुड। तो आपका बेसिकली बसंत गौरी या फिर कॉपर स्मिथ, ठीक है, या फिर इंग्लिश में बारबेट, आपका क्या करता है, पेड़ के तने में घोंसला बना के, मतलब छेद करके घोंसला बनाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मोहेर किससे प्राप्त होता है? भेड़ से, बकरी से, याक से, खरगोश से, ठीक है। तो मोहेर एक प्रकार की ऊन है, वो किससे प्राप्त होती है? भेड़, बकरी, याक या खरगोश। मोहेर ऊन किससे प्राप्त होती है? मोहेर ऊन किससे प्राप्त होती है? चलिए, तो मोहेर ऊन, ठीक है, आपको बताई थी मैंने, मोहेर ऊन किससे मिलती है? मोहेर ऊन आपको एक बकरी से मिलती है और इस बकरी का नाम है अंगोरा बकरी। वहीं अगर अंगोरा ऊन की बात करें, अंगोरा ऊन की बात करें तो यह आपका अंगोरा खरगोश से मिलेगी, अंगोरा खरगोश।
ठीक है, तो answer to this question will be B, B goat. ठीक है, तो अंगोरा बकरी से प्राप्त होती है। नेक्स्ट थिंग इज, जानवरों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य, तथ्य गलत है? सांप बहरे होते उनके पैर नहीं होते, बिल्कुल सही बात है। वेल और डॉल्फिन अपने भोजन का पता प्रतिध्वनि के माध्यम से लगा लेती है, सही बात है। ठीक है, मेंढक और टोड, टोड मतलब विषैले मेंढक, ठीक है, ये केवल जल में रहते हैं या सरीसृप रेंग सकते, बिल्कुल सही बात है। तो कौन सा कथन गलत है, कौन सा कथन गलत है, जल्दी बताओ। ठीक है, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है दैट इज, ठीक है, C, C will be the right answer. कि भैया जो टोड और एम्फीबियंस है, जो आपके टोड और फ्रॉग है, ये बेसिकली आपका कहां रहते हैं, पानी और जमीन दोनों पे रह सकते हैं। तो C will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज आपका क्वेश्चन नंबर 22 आपसे ये पूछता हुआ कि ये बताएं, नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है जो मेंढक कीड़ों को खा जाता है, चूहों को भी फंसाकर खा जाता है, हमारे देश में कहां पाया जाता है? देखो वर्ल्ड की बात करें तो CTET ने बताया हुआ है ये ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, इंडोनेशिया में भी मिलता है, भारत में भी मिलता है, ऐसा तो अफ्रीका में भी मिलता है, बट CTET ने ये तीनों जगह बताई है। और भारत में कहां मिलता है? गारी गारो खासी की पहाड़ियां, गारो खासी की पहाड़ियां, गारो खासी और गारो खासी की पहाड़ियां कहां पड़ती हैं? Answer to this question will be Meghalaya. ठीक है, तो D will be the right answer. Next thing is, दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप कौन सा है? ब्लैक माम्बा, किंग कोबरा, जालीदार अजगर, एनाकोंडा। क्वेश्चन पे ध्यान देना, लॉन्गेस्ट पॉइजनस स्नेक, सबसे लंबा और जहरीला सांप, सबसे लंबा और जहरीला सांप मथुरा में मिलता है। क्या बात है सर, आप इतने अच्छे क्यों हो? हम्म, हमारे पापा ने अच्छा पैदा कर दिया, बुरा पैदा कर देते तो बुरे बन जाते। पढ़ लो आप। <clears throat> चलिए, तो answer to this question will be सबसे लंबा और जहरीला होना चाहिए, तो B will be the right answer. जो सी लगा रहे हैं वो लंबा तो है बट जहरीला नहीं है। सी लगाने वालों लंबा तो है बट जहरीला नहीं है, अजगर कोई भी जहरीले नहीं होते नालायको। पश्मीना शॉल किसके बालों से बनाया जाता है? तुम्हारे, मेरे, ठीक है, बिट्टू के या पप्पू के? भेड़ बकरी खरगोश याक, भेड़ बकरी खरगोश याक, भेड़ बकरी खरगोश याक। पश्मीना आपका किसके बालों से बनता है?
पाइथन जहरीले नहीं होते, हाँ कोई भी पाइथन जहरीला नहीं है। Very good. Answer to this question will be बकरी के बालों से मिलता है, ठीक है। ये बकरी आपका कश्मीर में मिलती है, इसको कश्मीरी गोट भी बोलते हैं। और कश्मीर में एक स्पेशल जगह है चांगथांग, ठीक है, जहां पे आपकी एक ट्राइब, एक समुदाय के लोग रहते हैं जिनको हम बोलते हैं चांगपा। चांगपा लोग इस बकरी का क्या करते हैं, पालन करते हैं। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु है? खारे पानी का मगरमच्छ, समुद्री कछुआ, डुगोंग या डॉल्फिन। ये तो बहुत इजी है, कोई भी बता देगा। सर आप वाकई में जबरदस्त पढ़ाते हो, मजा आता है, धन्यवाद। गोटे नहीं, गोटे मत बोलो, गो, गोट है, गोटे मत बोलो। पश्मीना क्या होता है सर? बेटा एक बकरी होती है, उस बकरी के बालों को, ठीक है, खींच के हम बनाते हैं एक ऊन, उस ऊन को हम बोलते हैं पश्मीना। इतना फाइन वूल होता है भारत में, वर्ल्ड में नहीं, वर्ल्ड में इससे ज्यादा फाइन वूल कुवैत होता है, ठीक है, वो बहुत महंगा होता है। तो भारत में इससे बढ़िया वूल, इससे अच्छा ऊन कोई नहीं मिल सकता। इसकी प्योरिटी का टेस्ट ये होता है कि आप कितनी भी मोटी इसकी चादर ले लो और एक रिंग में से उसे पास करके खींच के देख लो, अगर वो रिंग से पास कर जा रही है तो वो ओरिजिनल पश्मीना है, रिंग से पास नहीं कर रही तो ओरिजिनल पश्मीना नहीं है। Answer to this question will be dolphin. एकमात्र ऐसा पक्षी जो पीछे की ओर उड़ सकता है, एकमात्र ऐसा पक्षी जो पीछे की ओर उड़ सकता है, सनबर्ड, किंगफिशर, शहद खाने वाला या हमिंग बर्ड। एकमात्र ऐसा पक्षी जो पीछे की ओर उड़ सकता है। सर इसका पीडीएफ डल जाएगा। पश्मीना कॉस्टली होता है बेटा भारत में, भारत में इससे ज्यादा कॉस्टली मेरिनो आता है, सबसे ज्यादा कॉस्टली कोविड का वूल होता है, उसका एक स्वेटर ही पड़ेगा तुम्हें पांच हजार डॉलर का। नाना नानी नच जाएंगे, समझ रही हो, पांच हजार डॉलर। चलो तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर very good, humming bird. Humming bird एकमात्र ऐसा पक्षी है जो पीछे की साइड भी, बैक भी उड़ सकता है। जानवरों की त्वचा पर विभिन्न पैटर्न होते हैं मौसम की स्थिति के कारण, उनकी शारीरिक शक्ति का संदेश, परावर्तित प्रकाश के कारण, उनकी त्वचा पर बालों के कारण। हाँ, डुगोंग को जलीय हाथी बोलते हैं, ये आपके बेसिकली जे एंड के में ज्यादा पाए जाते हैं। दाचीगम, दाचीगम फेमस है उसके लिए, दाचीगम नेशनल पार्क।
इंडिया की बकरी से क्या बनता है? इंडिया की बकर, बकरी से बकरवाल ऊन बनता है, पश्मीना ऊन बनता है, लोही बनता है, नाली बनता है, रामपुर बुसायर ऊन बनता है। और बताओ कितने ऊन गिना दे तुम्हें, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में पहुंचाए दे। चलो तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? वेरी गुड, उनकी त्वचा पे बालों के कारण आपके जानवरों के इस अलग अलग पैटर्न के बाल आते हैं। हाइड्रोफिस, कल ही कराए क्वेश्चन, गलत मत करना, नामक दुनिया का सबसे जहरीला सांप। वैसे जमीन पे मिलने वाला सबसे जहरीला सांप होता है कौन सा? इनलैंड ताइपन, जो कि ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, बट उससे ज्यादा भी जहर है, बट शांत किस्म का सांप है ये हाइड्रोफिस। ये कहाँ देखने को मिलता है? देखो हाइड्रो वर्ड है, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, इसका नाम क्या हो सकता है? एडर, बोआ, कोबरा या समुद्री सांप? सर हमिंग बर्ड काली चिड़िया को बोलते हैं क्या? नहीं बेटा, ये सिंगिंग बर्ड्स होती है, गाना गाती है, गाना सुनाती है। सर पानी पी लो, पी लेंगे बेटा, पढ़ लो पहले। Very good, answer to this question will be sea snake, समुद्री सांप। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कोआला पाए जाते हैं। देखो कोआला, कोआला ठीक है, गोपाला, कंगारू, प्लेटिपस, ऑस्ट्रिच मतलब शतुरमुर्ग, एमू, ये सब एक ही जगह की स्पीशीज है, ठीक है। कोआला, कंगारू, प्लेटिपस, शतुरमुर्ग, एमू, ठीक है, ये सब एक जगह की स्पीशीज है, ठीक है। इवन जिराफ, ठीक है, ये सब कहां पाए जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो answer to this question will be Australia. निम्नलिखित में से कौन एक सच्ची मछली नहीं है? Silver fish, saw fish, hammerhead fish या सकर फिश, चूसने वाली मछली। तो कौन सी आपकी बेसिकली एक मछली नहीं है? तो answer to this question will be silver fish. Silver fish एक कीड़े का नाम होता है, कीड़े का नाम है, बाकी सारी आपकी मछलियां, ठीक है। Saw fish, hammerhead fish, sucker fish, ये सारी मछलियां होती है, ठीक है। सिल्वर फिश आपका एक कीड़े का नाम है। A will be the right answer. वे जानवर जिनके कान बाहर की तरफ नहीं होते और उनके शरीर पर बाल नहीं होते, वे अंडे देते हैं, बच्चों को जन्म देते हैं, दोनों देते हैं या पानी में रहते हैं। तो ऐसे जानवर जिनके कान बाहर नहीं है, कान बाहर नहीं है, बॉडी पे बाल नहीं है, बाल नहीं है, क्या देते हैं? अंडे देते हैं, बच्चे देते हैं, दोनों देते हैं या पानी में रहते हैं? सब पीडीएफ कहाँ मिलेगा? अभी दिखा दूंगा मेरे भाई। सर आपकी क्लास किस टाइम पे होती है? रोज रात को नौ बजे एक्सेप्ट संडे।
तो वेरी गुड। तो ऐसे जानवर आपके क्या होते हैं, अंडे देते हैं, ठीक है, जिनके ना तो बॉडी पे बाल होते हैं ना ही आपके कान बाहर होते हैं, ऐसे जानवर आपके अंडे देते हैं, ठीक है। निम्नलिखित जानवरों में से चुने जिनके कान है लेकिन हमें नहीं देख पाते, मतलब कान तो है, कान तो है बट दिखते नहीं है, ठीक है। पक्षी, कुत्ता, कैट या फिर खरगोश। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, ऐसे जानवर जिनके कान तो है बट दिखते नहीं है, ठीक है, वो आपके क्या है, पक्षी, बर्ड्स, ठीक है, हो, स्मॉल होल्स होते हैं जो कि फेदर पंखों से कवर रहते हैं, ठीक है। तो A will be the right answer. बाकी कुत्ता, बिल्ली, खरगोश तीनों के कान देखे होंगे तुमने। बाघ और तेंदुए के शरीर पर धारियाँ होती है, इस अनुकूलन से उन्हें मदद करती है अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए, अपने शरीर को गर्म रखने के लिए, परिवेश के साथ मिलने के लिए या सुंदर दिखने के लिए कि ओ my ducks looks how beautiful I am. तो बताओ कि जो आपका बाघ तेंदुए के शरीर पे जो धारियाँ होती है वो किस तरह से मदद करती है उन्हें? थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट वे जानवर जिनके कान बाहर नहीं होते उनके शरीर पर बाल होते वो अंडे देते हैं, सही तो है, तो वेरी गुड, ठीक है। तो परिवेश के साथ घुलने मिलने के लिए, तो जो ये इनकी बॉडी है, जैसे कि शेर की बॉडी भूरे रंग की होती है, तो शेर अक्सर कार आपके क्या करते हैं, भूरी घास में छुप जाते हैं, सूखी जो घास होती है वो भूरी कलर की रहती है, उसमें छुप जाते हैं और ताक लगा के आ गया आ गया अब मरेगा। तो answer to this question will be C. Project tiger किस वर्ष लॉन्च किया गया था? बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर। बहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर। प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष लॉन्च किया गया था बताएँ। तो आप सभी को पता है एक अप्रैल, एक अप्रैल 1973 में आपका प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके तहत सबसे बड़ा नेशनल पार्क जिसमें आपके सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है वो आपका कौन सा है? दैट इज, आंध्र प्रदेश का नागार्जुन श्रीशैलम। सब टाइगर स्टेट कौन सा है? मध्य प्रदेश। सबसे ज्यादा टाइगर आपके किस नेशनल पार्क में? दैट इज आपका रामगंगा नेशनल पार्क, जिसे आप जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के से भी जानते हैं। प्रोजेक्ट हाथी किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे, चौरानवे। इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे, चौरानवे। इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे, चौरानवे। उनतीस जुलाई टाइगर दिवस, वेरी गुड। इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे, चौरानवे।
ठीक है, तो प्रोजेक्ट हाथी आपका 1992 में लॉन्च हुआ। इसके तहत आपके 32 हाथी रिजर्व है भारत में। मधुमक्खी के डंक में पाए जाने वाला अम्ल C S three C double O H, ठीक है, C S three C double O N A, H C O O H, C two H five O H. देखो आप सबको पता है, आपने एनसीईआरटी में पढ़ा हुआ है, मधुमक्खी के डंक में, मीथेनोइक्स बिच्छू के डंक में, चींटी के डंक में, ठीक है, ततैया के डंक में मीथेनोइक या फिर फॉर्मिक अम्ल मिलता है। वो आपसे इस ऐसे तो क्वेश्चन कर चुके हैं, हो सकता है इस बार वो आपको ऐसे केमिकल फॉर्मूला लिख दे, रासायनिक सूत्र लिख दे, जो कि आपको किसी मास्टर या मास्टरनी ने नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, आज पढ़ लोगे। तो बताओ हाथी कौन सा राष्ट्रीय पशु है? हाथी कब से राष्ट्रीय पशु हो गया बे? स्टेट राजकीय पशु हो सकता है, राष्ट्रीय पशु नहीं। तो 36 का क्या है? Very good very good very good very good. Answer to this question will be C, H C O O H. Methanoic acid का फॉर्मूला क्या होता है? एच सी ओ ओ एच। ये आपका बेटा इथेनोइक एसिड है, ठीक है, ये आपका सोडियम बेंजोएट है, और ये आपका कौन सा है? प्रोपिनोइक एसिड है, ठीक है, गजब। तो C will be the right answer. जो जानवर नॉक्टर्नल देख सकते हैं वे वस्तुएं जो सभी रंगों में, केवल काले और सफेद रंगों में, केवल हरे रंगों में, केवल लाल रंगों में। हाँ, हाथी विरासत पशु है, हेरिटेज एनिमल। तो वे जानवर, ठीक है, जो नॉक्टर्नल होते हैं वो देख सकते हैं, सभी रंग को देख सकते हैं, काले सफेद को देख सकते हैं, हरे रंग को देख सकते हैं, लाल रंग को देख सकते हैं। तो देखो इंग्लिश मीडियम वाले तो ये क्वेश्चन कर लेंगे, हिंदी मीडियम वालों को दिक्कत आती है क्योंकि आज तक तो नॉक्टर्नल पढ़े ही नहीं है, ठीक है। तो नॉक्टर्नल को हिंदी में बोलते हैं बेटा निशाचर। देखो एग्जामिनर मजे मजे लेने के लिए ना नॉक्टर्नल को हिंदी में नॉक्टर्नल ही लिख सकता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए नॉक्टर्नल का मतलब होता है जो रात में घूमते हैं, निशाचर, और डायर्नल का मतलब होता है जो सुबह घूमते हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि एक बार CTET को मौका देना चाहिए हमको पेपर बनाने को, ना रुला दिया ना मजा ही ले लेंगे। चलो तो answer to this question will be, ठीक है, जो रात में घूमते हैं वो केवल कैसा रंग देखते हैं? काला, सफेद या फिर ग्रे, ग्रे भी देख सकते हैं। पक्षी अपनी गर्दन बहुत बार हिलाते हैं क्योंकि वे उड़ सकते हैं। पक्षियों की आंखें स्थिर होती है, पक्षियों की आंखें छोटी होती है, इनके कान पंखों से ढके होते हैं। रोहन राजपूत, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, क्या बात है, तुमको तो वो देना चाहिए बे अवार्ड यूट्यूब वालों को बुला के।
ठीक है, 38 का very good answer to this question will be, इनकी आंखें हमारी तरह घूम नहीं सकती, इसलिए इनको बार बार में अपनी गर्दन को झटक झटक के देखना पड़ता है कौन किधर जा रहा है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को काफी हद तक घुमा सकता है? काफी हद तक घुमा सकता है, मैना, उल्लू, कौआ, कोयल। काफी हद तक घुमा सकता है, काफी हद तक, up to a large extent. गुरुजी आप चुप के चुपके क्लास ले रखे हैं <laughs> गुरु, नहीं नहीं, चुपके चुपके कोई क्लास नहीं ले रहा मैं। तो काफी हद तक घुमा सकता है, काफी हद तक, काफी हद तक कौन घुमा सकता है? तो up to a large extent, very good, B B B, very good answer to this question will be उल्लू। कितना घुमा सकता है? 270 डिग्री तक, बट आपका CTET 360 बोलता है, जो कि पॉसिबल नहीं है, गांजा पी के बोल ले। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को काफी हद तक पीछे की ओर, ठीक है, आग पीछे एवं आगे की ओर झटके से, झटके से, ठीक है, घुमाता है, ठीक है, या आगे से झटके देते रहता है, मतलब अपनी गर्दन को आगे पीछे ऐसे ऐसे, क्यों रे कहां जा रही है, क्या खा रही है, सब बढ़िया है, घुमाता है। मैना, उल्लू, कौआ, कोयल। ठीक है, तो झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे करने वाला जो बर्ड है वो है आपकी कौन? मैना। नेक्स्ट थिंग इज, जहां तक हम देख सकते हैं कुछ पक्षी चार गुना, चार गुना, बार नहीं, चार गुना देख सकते हैं। ये पक्षी कौन से है? कौवे, ठीक है, पतंग को पतंग नहीं होता, बाज, बाज, ईगल, गिद्ध, ठीक है, ईगल, कबूतर, तोते, कबूतर, कौवे, मोर। तो वेरी गुड। तो आपके जो शिकारी पक्षी होते हैं इनको हम बोलते हैं क्या? शिकारी पक्षी। जो हम 2 मीटर से साफ देखते हैं, ये 8 मीटर से साफ देखते हैं, 4 गुना इनकी विजन होती है। इन सभी में, इन सभी में सबसे दूर जो देख सकता है वो है आपका कौन? ईगल। अगर ये भी पूछ लिया जाए कि इन तीनों में से बता दो सबसे दूर की नजर किसकी है, ठीक है, तो अपन क्या बोलते हैं? चील जैसी नजर है, चील जैसी नजर है, ठीक है, तो ईगल। नेक्स्ट थिंग इज, जब कोई पक्षी किसी वस्तु पर ध्यान केंद्रित करता है तो यह दृष्टि की सीमा को बढ़ाता है, वस्तु की दूरी और का अनुमान लगाता है, वस्तु की तस्वीर को साफ करने का प्रयास करता है, या फिर सभी। तो जब आपका एक, आ, क्या बोलते हैं, आ, पक्षी एक वस्तु पे, ये एक वस्तु है और ये पक्षी बैठा हुआ है, जे यहाँ की आंखें है, तो जब यहाँ पे फोकस कर रहा है ये पक्षी, तो ये क्या पता कर रहा है?
बताओ। 42 का D, very good. Answer to this question will be, ये वस्तु और अपने बीच की दूरी का अनुमान लगा रहा है कि इतनी दूरी पे है, और जब ये पक्षी जो भी है, ठीक है, जब ये दोनों दिशाओं में देख रहा है तो ये अपनी विजन की फील्ड को, देखने की क्षमता को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। तो B will be the right answer, D नहीं हो सकता। बाघ के बारे में सही कथन का पता करें। बाघ अपने क्षेत्र को मूत के चिन्हित नहीं करता है, इसकी दहाड़ 5 किलोमीटर तक नहीं सुनी जाती, इसके सुनने की क्षमता बहुत खराब है, इसकी मूछें इतनी संवेदनशील है जो कि बाघों को अंधेरे में चलने की मदद करती है। बताइए, बताइए, answer to this question will be, देखिए बाघ मूत के चिन्हित करता है, ये तो बिल्कुल सही है, ये नहीं करता बोल रहा है। 5 किलोमीटर नहीं 3 किलोमीटर है, सुनने की क्षमता तो बहुत तेज होती है इनकी, ये भी गलत है। तो यही सही ऑप्शन है आखिरी का डी, दैट इज इनकी मूछें बहुत संवेदनशील होती है जो कि इन्हें अंधेरे में चलने में मदद करती है। कौन सा जानवर 18 घंटे सोता है? बाघ, मानव, पाइथन या कैट? पाइथन, ठीक है, एक लैंग्वेज का नाम है, एक भाषा का नाम है कंप्यूटर की। <coughs> तो कौन सा जानवर आपका, ठीक है, 18 घंटे सोता, 18 घंटे सोने वाला जानवर, 18, ना कम ना ज्यादा ना 18। चलिए, तो answer to this question will be 18 घंटे सोने वाला जानवर जो है इसमें से देखिए बाघ आपका कितने घंटे सोता है, कोई बताएगा? ठीक है, तो बिल्ली आपका 12 घंटे सोती है, बाघ आपका कितना 16 घंटे सोता है, मानव आपका 8 से मिनिमम 8 मैक्सिमम आपका, मतलब मिनिमम 6 मैक्सिमम 8 होता है, तो 8 से 10 घंटे बोलते हैं। 18 घंटे आपका पाइथन सोता है। C will be the right answer. ऐसा हालांकि ये चीज बिल्कुल गलत है मानव का, जब तक मम्मी पापा लात मार के ना उठाए हम तब तक सो सकते हैं भाई। हमको टेंशन मत दो कि तुम्हें जॉब करनी है, तुम्हें ब्याह करना है, तुम्हें शादी करनी है, हम दिन भर सो लेंगे, हम दिन भर सो लेंगे। ये बहुत बकवास की बात है कि मानव अठारह, 8 से 10 घंटे सोता है। नर मच्छर किसकी मदद से इंसान को ढूंढता है? उनकी आवाज से वे मनुष्यों को देख सकते हैं, पैर की गंध से और शरीर की गर्मी की मदद से, या इनमें से कोई नहीं। हाथी भी अब 18 घंटे सोता है, हाथी बेटा 2 से 4 घंटे सोता है, 18 घंटे सोता है।
पाइथन ही स्लॉथ है क्या सर? बेटा पाइथन को हिंदी में अजगर बोलते, अजगर। स्लॉथ को हिंदी में स्लॉथ ही बोलते। तो नर मच्छर किसकी मदद से इंसान को ढूंढता है? Very good very good very good very good, बहुत बढ़िया। Answer to this question will be D, क्योंकि नरों को तुमसे मतलब ही नहीं है, तुम्हारे पास तो मादा आती है। बट क्या करे, गांजा फूका हुआ है, आ गए क्लास में मुंह बना के, शरीर की गर्मी से ढूंढता है। पढ़ लिया करो नेक, नर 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 मच्छर कब से तुम्हारे पास भटकने लगा? ये देखो C C C B B C, बहुत बढ़िया। गांजा वांजा पियो, तुम्हारा शरीर चुस्त हो जाएगा एकदम। ये देखो सब के सब गधे एक लाइन में लग गए। नेक्स्ट थिंग इज, कौन सा जानवर पेड़ पर उल्टा लटक कर सोता है? स्लॉथ, चमगादड़, टाइगर या सांप? कौन सा जानवर, ठीक है, आपका उल्टा लटक के सोता है? स्लॉथ, ठीक है, चमगादड़, ठीक है, टाइगर या सांप? तो very good, answer to this question will be according to NCERT. हम चलेंगे एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग स्लॉथ आपका उल्टा लटक के सोता है। बहुत सारे लोग चमगादड़ भी आंसर दे रहे होंगे, चमगादड़ भी सही हो सकता था अगर आपका ऑप्शन ऐसे बनते, फर्स्ट और सेकंड, सेकंड और थर्ड, फर्स्ट और फोर्थ, तब आपका ए सही हो जाता। बट एनसीईआरटी में चमगादड़ की कोई कहानी नहीं है, इसलिए हम इसे कंसीडर नहीं करेंगे। बट अगर स्लॉथ ऑप्शन में नहीं होता तो सही ऑप्शन क्या हो जाता? चमगादड़ हो जाता। बैट स्लॉथ दोनों आपके उल्टे लटक के सोते हैं। Next thing is question number 47, Bharat में सांपों की कितनी प्रजातियां पाई जाती है? कई बार बताया, सही गलत मत करना। 300, 250, 200 या 270। सर आप तो बताए थे सी, बेटा वो मादा के लिए बताए थे, नरों के लिए नहीं। नरों को तुमसे मतलब भी नहीं है, भग जाएंगे तुमको देख के। सर चमगादड़ भी तो उल्टा सोता है बेटा, CTET है ना, एनसीईआरटी मानती है, एनसीईआरटी में जो लिख दिया वही सही है। एनसीईआरटी में चमगादड़ की कहीं कहानी नहीं है, इसलिए वो नहीं मानेगी, क्योंकि तुम तो ले जाओगे गूगल का, ये देखो ये देखो उल्टा लटका हुआ है देखो, तो वो चुपचाप से ऐसे एनसीईआरटी निकालेंगे, ये देखो हमने भी लाइन लिख रखी है स्लॉथ के बारे में, चमगादड़ नहीं दिया हुआ, क्या करे है, हम तो एनसीईआरटी से बनाते। चलिए, तो भारत में 270 से ज्यादा सांपों की स्पीशीज मिलती है। D will be the right answer. सांप के दो खोखले दांतों का दूसरा नाम क्या है? तो सांप के जो दांत होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? कैनाइन, फैंग, कृंतक या मोलर?
सर स्लीपिंग टाइम हो गया, ए तो जल्दी बताओ। तो भारत में, ठीक है, सांप के, भारत में कह रहा हूं, सांप के जो दो खोखले दांत होते हैं उनका दूसरा नाम क्या है? इन दांतों को हम क्या बोलते हैं? ठीक है, विष दंत बोलते हैं, और इंग्लिश में इन्हें फैंग्स बोलते हैं, हिंदी में हम इन्हें बोलते हैं क्या? विष दंत। ये दो होते हैं, चार, बहुत सारे लोग तुम्हें चार पढ़ाएंगे, चार नहीं होते। सांप के जहर की रासायनिक प्रकृति क्या है? कार्बोहाइड्रेट से बना, वसा से बना, प्रोटीन से बना, या फिर सभी से बना है? सांप के जहर की रासायनिक प्रकृति क्या है? ठीक है, कार्बोहाइड्रेट से बना, वसा से बना, प्रोटीन से बना, या फिर उपरोक्त सभी से बना। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन या फिर उपयुक्त सभी। तो आपका जो सांप का जहर है इसका रासायनिक प्रवृत्ति क्या होती है? ये आपका प्रोटीन से बनता है। ठीक है, ये आपका किससे बनता है? प्रोटीन से बनता है। ठीक है, तो C will be the right answer. Next thing is, इनमें से कौन सा पेट्रोलियम उत्पाद नहीं है? बिटुमिनस, गैसोलीन, पैराफिन वैक्स या फिर इनमें से कोई नहीं? सारे ही पेट्रोलियम उत्पाद है। इनमें से कौन सा आपका पेट्रोलियम उत्पाद नहीं है? कौन सा पेट्रोलियम उत्पाद नहीं है? जल्दी बताएं। सर कोरेक्स सिरप पी लीजिए। हाँ जी पीते। तो very good, answer to this question will be, इनमें से कौन सा पेट्रोलियम उत्पाद नहीं है? वेरी गुड, बिटुमिनस आपका एक कोयले का नाम होता है, तो बहुत सारे लोग इसे बिटुमन समझ के लगा दिए होंगे डी। हमको पता है तुम लोगों की बुद्धि कैसे काम करती है। हम कह तो रहे हैं एक बार, एक बार हम CTET वालों से हाथ जोड़ के कह रहे हैं, केवल एक बार हमको पेपर बनाने को दे दो ना, मजा बांध दिया ना कसम से, तुम्हें उस साल भारत में ना ऐसा CTET मिलेगा जिसकी पासिंग परसेंटेज सबसे कम होगी, क्योंकि हमको दिमाग से खेलना बहुत अच्छी तरीके से आता है। देखो डी वाले, देखो देखो डी वाले, तो A will be the right answer. ये कोयले का रूप है, कोयले का रूप है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में विटामिन मिलाने की प्रक्रिया को कहते हैं स्वादिष्ट बनाना, फोर्टिफिकेशन करना, किण्वन, जीवाणु मुक्तिकरण। सर नींद आ रही है, सो जाओ बेटा, एग्जाम में मत सोना बस, वरना दिक्कत हो जाएगी। तो बताओ, तो दूध में विटामिन मिलाने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। जो किन्वन लगा रहे बेटा, शराब बनाने की प्रक्रिया को किन्वन बोलते हैं, कुछ भी मत लिखो। भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? ये मैंने आपको लास्ट क्लास में 2011 बता दिया था, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। 2011 में नहीं हुई थी, ये मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में, सितंबर 2011 में हुई थी, नहीं वो सॉरी अगस्त 2011 में हुई थी, नहीं ये आपका 5 सितंबर 2008 में हुई थी। इसको सही कर लेना, किसी ने अगर लास्ट क्लास का नोट किया हो, लास्ट क्लास नहीं मतलब आज से दो दिन पहले वाली क्लास में मैंने 2011 बताया था, ये गलत है, 2011 वाला 2008 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली। तो इसकी स्थापना, इसका आंसर मैं बता दे रहा हूं, इसका आप सभी को एक नंबर फ्री, ठीक है। तो इसकी स्थापना 5 सितंबर 2008 में हुई थी और हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? नई दिल्ली में, ठीक है। तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। चले नेक्स्ट थिंग इज, कौन सा भोजन आपको त्वरित ऊर्जा देगा, मतलब इंस्टेंट एनर्जी, ठीक है। देखो एकमात्र मास्टर जो अपनी गलती कबूल कर रहा है यूट्यूब पे, भाई गलत पढ़ाया था मैंने, और कोई कबूल करता है नहीं, आगे बढ़ जाते, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरी वजह से तुम लोगों का नुकसान हो अगर ये वाला क्वेश्चन आ जाता तो। तो कौन सा भोजन आपको त्वरित ऊर्जा देगा? भैया कार्बोहाइड्रेट देता, और इनमें से कार्बोहाइड्रेट जो है वो आपको कहां से मिलेगा? उबले चावल से मिलेगा। तो A will be the right answer. मसूड़े और दांतों को स्वस्थ रखने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? भैया कोलगेट टूथपेस्ट। कैसी बात कर दी, इसका आंसर तो हमें पता है, क्योंकि हमारे टूथपेस्ट में नमक भी है, चारकोल भी है, लौंग भी है, दालचीनी भी डाल ली है, हल्दी भी डाल ली है, हल्दी काली मिर्च भी है हमारे पास टूथपेस्ट में, और सौंठ भी है, और क्या कहा है, रसगंधा भी है, सब डाल दिया हमने, ठीक है, जीरा मिर्चा, ठीक है, वो गरम मसाला सब डाल दिया हमने। तो सब्जी में कम पड़ जाती है तो टूथपेस्ट मिला देते। चलिए, तो answer to this question will be very good, vitamin C, क्योंकि आपको हो जाएगा कौन सा रोग? स्कर्वी, मसूड़े आपके क्या हो जाएंगे? कमजोर हो जाएंगे। तो C will be the right answer. Next thing is vitamin A हमारी आंखों की रक्षा करने में मदद करता है। निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए नहीं होता है? पढ़ा चुका हूं, गलत मत करना।
तो बताए कि इसका आंसर क्या होगा। वेरी गुड, ठीक है, मैंने आपको बताया था केले में आपका विटामिन बी सिक्स और बेसिकली पोटेशियम का बहुत अच्छा सोर्स है केला, ठीक है, इवन कार्बोहाइड्रेट भी गुड अमाउंट में होते हैं, ठीक है। तो vitamin B six, B two, vitamin C इसमें नहीं होता केले में, तो A will be the right answer. कशेरुकियों के किस समूह में प्रजातियों की संख्या सबसे ज्यादा होती है? कशेरुकियों के किस समूह में प्रजातियों की संख्या सबसे ज्यादा होती है? स्तनधारी मछली में, सरीसृप में या पक्षियों में? नहीं पूछा। हाँ बेटा, टूना क्या है? टूना एक मछली का नाम है, मछली का नाम है, ठीक है। कभी भी नाम आए ये टूना, रोहू, ठीक है, टीना की बहन या टीना का भाई नहीं है टूना, रोहू रोहन का भाई नहीं है, सालमन ये सलमान भाई नहीं है, सैलमोन भाई, और आपका सार्डीन, ये चार फेमस मछलियां हैं जो खाई जाती है। कहां गया सार्डीन? ये सब मछलियों के नाम है, ये फेमस मछलियां पूरे वर्ल्ड वाइड में सबसे ज्यादा कंज्यूम होने वाली मछली है, सालमन, ट्यूना, रोहू, सार्डीन। चलिए, तो very good answer to this question will be मछलियों का वर्ग कशेरुकियों में सबसे बड़ा होता है। निम्नलिखित में से कौन सा अंडा देने वाला जानवर नहीं है? जिराफ, प्लेटिपस, इकाइडिना, इकाइडिना, मेंढक। कौन सा अंडा देने वाला जानवर नहीं है? सर छप्पन को एक्सप्लेन कर दीजिए। देखो, आपका सबसे ज्यादा इस धरती में जो जानवर पाए जाते हैं वो होते हैं कीड़े, बट कीड़ों के पास रीढ़ की हड्डी नहीं होती, इसलिए इनको हम बोलते हैं अकशेरुकी जीव, अकशेरुकी जीव, इनवर्टिब्रेट, ठीक है। अब जो रीढ़ की हड्डी मिलती है वो पांच वर्ग में मिलती है, मछलियों में, ठीक है, आपके स्तनपाइयों में, सरीसृपों में, उभयचरों में और बर्ड्स में। इन पांच वर्गों में सबसे ज्यादा मिलने वाला जानवर, क्योंकि आपकी आधी से ज्यादा लाइफ ओशंस में है, महासागरों में है, और महासागरों में सबसे ज्यादा क्या मिलती है? मछली, तो यही सबसे बड़ा वर्ग है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन सा अंडे देने वाले जानवर नहीं है? जिराफ नहीं है। Very good, answer to this question will be A. विश्व का सबसे बड़ा शाकाहारी जानवर कौन सा? हाथी, जिराफ, जलहस्ती या गेंडा? सर नेट जाने वाला है, बस तीन क्वेश्चन बचे आखिरी, तीन क्वेश्चन बचे आखिरी, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा, ठीक है, आ, शाकाहारी जानवर कौन सा है?
तो विश्व का सबसे बड़ा शाकाहारी जानवर कौन सा? हाथी। वेरी गुड, लार्जेस्ट, ठीक है, हर्बीवोर एनिमल। ईमू पक्षी किस देश में पाए जाते हैं? मालदीव, केनिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया में। ईमू पक्षी, अगर थोड़ी देर पहले की बात याद होगी तो ये सही हो जाएगा, वरना गलत हो जाएगा। ईमू पक्षी किधर पाए जाते हैं? ठीक है, किस देश में पाए जाते हैं? मालदीव, केनिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया में। 56 को एक्सप्लेन कर दीजिए, अभी करता हूं। तो वेरी गुड, ईमू पक्षी कहां पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। And the last question of today's class, दुनिया का सबसे तेज जमीन पर दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? मृग, चीता, थॉमसन गजेल या ग्रेहाउंड? गजेल आपका बारहसिंगा की एक वैरायटी होती है, ग्रेहाउंड आपका कुत्ते का एक प्रकार है, एंटीलोप, कस्तूरी मृग, चीता। तो विश्व में, दुनिया में सबसे तेज जमीन पे दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? चलिए, तो answer to this question will be very good, very good, very good, B, चीता। और यही अगर ये क्वेश्चन होता कि फास्टेस्ट कौन सा है, लैंड नहीं लिखा होता तो, अगर क्वेश्चन ये होता फास्टेस्ट कौन सा है, सबसे तेज कौन सा है, लैंड नहीं लिखा होता तो, जमीन नहीं लिखा होता तो, जमीन नहीं निकल लिखा होता तो वो बात कर रहा है ऑल ओवर द थिंग की, मतलब चाहे जमीन हो, चाहे आकाश हो, चाहे जल हो, ठीक है। तो सबसे तेज आपका जो जीव है वो है आपका पेरेग्रीन फाल्कन, घुमंतु बाज, घुमंतु बाज। भारत में सबसे तेज, भारत में सबसे तेज पक्षी दैट इज स्विफ्ट, गाड़ी नहीं है, ठीक है। तो ये थे आपके सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की क्लास, 60 क्वेश्चन 60 मिनट। हालांकि 6 मिनट मैंने एक्स्ट्रा ले लिए क्योंकि मेरे एडिटर्स ने 8 मिनट बर्बाद किए उन सेटिंग करने में। तो भाई मिलेंगे अब मंडे को 9 बजे, ठीक है। चैप्टर होगा आपका प्लांट्स, और प्लांट से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और जो क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं वो सारे क्वेश्चन हम करेंगे आपका इस अपकमिंग मंडे से। क्लियर नाउ दूसरी चीज, तो 9 बजे मिले हर रात में 9 बजे मंडे को। दूसरी चीज आपका, ठीक है भाई, जितने भी आपके exampur के आपके आज 9 मिलियन पूरे हो चुके हैं और जितने भी आपके रनिंग कोर्सेज है उन पे exampur आपको 27 सितंबर तक दे रहा है फ्लैट 75% का डिस्काउंट, ठीक है। तो ये बताओ भाई किसके कितने मार्क्स आए, किसके कितने, 50 सही हुए, क्या बात है। संडे हॉलीडे सर, हाँ संडे हॉलीडे, 50 सही हुए। किसके कितने मार्क्स आए भाई?
अच्छा हाँ, ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, लो बता देता हूँ। देखो भैया, ये जो पीडीएफ है, आप जो ये खोलोगे, यूट्यूब खोलोगे, कहाँ है यूट्यूब, ठीक है, तो वहाँ exampur teaching school सर्च करोगे, ठीक है, ये वाला वीडियो खोल लोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में इधर ये टेलीग्राम ग्रुप की, तो यहाँ पे आपको इस पे लिंक पे क्लिक करना है, आप व्यू इन टेलीग्राम पे क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए तो मिलते हैं आपका मंडे को, till then have a nice day, bye bye, good night, take care, thank you.